आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक रहेगा, हम उसमें एक इमेज को फ्लोट करके दिखाएंगे विदाउट Using Flex Property और टेक्स्ट रैप्ड। मीन्स इसका क्या है कि मैंने एक कंटेनर क्रिएट किया, आप देख सकते हो वाइट बैकग्राउंड का। इसमें मेरे पास दो पार्ट हैं, एक मेरी इमेज है एंड ये मेरा कंटेंट है। आप देख सकते हो ये इमेज ऐसा लग रहा है कि ये फ्लोट कर रही है, but without using float property और टेक्स्ट रैप मैं इस चीज़ को फ्लोट करूँगा और ये ही चैलेंज रहेगा। Then इस चीज़ को सीधा कोड करते हैं। इस चीज़ को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले मैं अपने कोड एडिटर में आ चुका हूँ जो कि VS CODE है। एमेट की मदद से बेसिक सिंटेक्स लिखा। Then title की बात करते हैं तो टाइटल में मैंने दिया है float image without using text wrapping. Means इसका मतलब क्या है, टेक्स्ट रैपिंग वाली प्रॉपर्टी को बिना यूज़ करे किसी भी इमेज को कैसे एक कंटेनर में फ्लोट करते हैं। ठीक है, जो टाइटल नहीं समझ में आया तो वीडियो आप देखो, थोड़ा सा आपके समझ आएगा डेफिनेटली। Then link करना चाहूँगा अपनी style dot C S S. और मेरी तरफ से बाय the way, जब आप किसी भी डॉक्यूमेंट को टाइटल देते हो तो वो बहुत अच्छी प्रॉपर्टी होती है। मतलब प्रॉपर्टी क्या, प्रोफेशनली आपको इनहेबिट कर देता है एक अच्छी तरह से वेबसाइट क्रिएट करने के लिए। Then body के अंदर सबसे पहले मैं div of class box means एक कंटेनर क्रिएट कर रहा हूँ। इसके अंदर मेरे पास दो पार्ट होंगे, एक तो होगा मेरा इमेज बॉक्स जो इमेज होल्ड करेगा, then दूसरा होगा हमारा कंटेंट जो हमारा कंटेंट पार्ट संभालेगा। एंटर करते ही कंटेंट के अंदर एक सिंपल हेडिंग आती है, ऑब्वियस सी बात है, और जो मेरा टाइटल था वही मेरी हेडिंग है। Then paragraph की बात करते हैं, इसमें मैं lorem fifty words, dummy fifty words, आप अपनी तरफ से कोई भी फिफ्टी वर्ड्स डाल सकते हो, स्ट्रॉबेरी के बारे में information and blah blah blah. And एक एंकर टैग जो कि रीड मोर रीड लेस का होगा, जो कि पॉइंट करेगा किसी को नहीं, ऑब्वियस सी बात है, ये बस एक डेमो है। एंड then इसमें मैं लिख देता हूँ रीड स्पेस मोर, तो मीन्स ये रीड मोर का ऑप्शन क्रिएट कर रहा है, एक फालतू स्पेस याद रखना। Then image box के अंदर हमारी इमेज आएगी जिसका लिंक होगा zero one dot J P G. Alternate पे लिख सकते हैं माई इमेज, ऑब्वियस सी बात है। एंड then right click करो, ओपन विद लाइव सर्वर। तो आप इसका प्रीव्यू देख सकते हो, इमेज ज़्यादा बड़ी है एंड then इसका कंटेंट इधर है। अब इसे स्टाइल करते हैं अपने style dot C S S में। सबसे पहले बॉडी की बात करते हैं। बॉडी में होगा मार्जिन मीन्स बाहर से खिसकाव ज़ीरो, पैडिंग मीन्स अंदर से खिसकाव ज़ीरो रहता है, और box sizing means border box means जितना आपने विड्थ एंड हाइट दी है उससे ओवरफ्लोट नहीं करेगा आपका कंटेंट। एंड फॉन्ट फैमिली मैं बाय डिफ़ॉल्ट सैंस सेरिफ देता हूँ जो कि मॉडर्न वेबसाइट में यूज़ होती है। आप कोई सी भी प्रॉपर्टी दे सकते हो अपने मन मर्जी। एक सिंपल सा बैकग्राउंड देता हूँ, बहुत ही मस्त, F F zero zero five three means एक पिंक कलर है, डिसेंट सा। एंड then इसके बाद मैं स्टाइल करता हूँ अपने बॉक्स को। बॉक्स के अंदर मैं चाहता हूँ जो ये मेरा बॉक्स है ना, ये अभी तो लेफ्ट की तरफ फ्लोट कर रहा है, इसे मैं सेंटर में फ्लोट करना चाहता हूँ। तो इसके लिए यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा position absolute, top will be fifty percent आए, left will be fifty percent आए, and then transform translate माइनस फिफ्टी परसेंट आए, कॉमा माइनस फिफ्टी परसेंट आए। देन इसके बाद आप देख पाओगे जो मेरा कंटेंट है वो सेंटर में आ चुका है। अब मैं इसे एक सिंपल सा एक इसमें बैकग्राउंड जोड़ देता हूँ जो हमें दिखाएगा कि ये कहाँ तक है हमारा कंटेनर। तो बैकग्राउंड मैंने दिया सिंपल सा वाइट करके, एंड देन इससे पहले मैं एक इमेज को सेट कर देता हूँ बिकॉज इमेज कुछ ज़्यादा ही बड़ी हो रही है। तो विड्थ सेट कर दी मैंने 250 पिक्सल, आप अपनी तरफ से एडजस्ट कर सकते हो। तो आप देख पाओगे कि इसे 100% पे कुछ ऐसा दिखाई देगा। अब फ्लैक्स डिस्प्ले फ्लैक्स दूंगा तो क्या रहता है, flex direction by default row रहता है, तो ये रो की तरफ भागेगा। रो मीन्स एक के बाद एक, तो आप देख पा रहे हो रो की तरह हो गया है। अब एक पैडिंग ऐड करता हूँ, padding will be 20 pixel means अंदर से खिसका, एंड बॉर्डर रेडियस मीन्स जो इसके राउंड कॉर्नर्स करना चाहता हूँ मैं अप्रॉक्स 10 पिक्सल, बहुत डिसेंट सा है, आप 10 पिक्सल दे सकते हो या 4 pixel. And box shadow means पीछे की तरफ मैं एक शेडो लाना चाहता हूँ 0 फ्रॉम एक्स एक्सिस, 5 पिक्सल का from Y axis and 15 pixel का ब्लर। एंड आर जी बी की बात करता हूँ तो 0 0 0 एंड 0.5, बहुत ही जेन्युइन। तो आप देख सकते हो एक दिखाई दे रहा है। मैं चाहता हूँ इन दोनों के बीच में थोड़ा डिफरेंस हो, तो उसके लिए यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा अपना जो इमेज बॉक्स है, इमेज बॉक्स, एंड देन इसके अंदर मैं पैडिंग फ्रॉम लेफ्ट दे दूंगा 20 पिक्सल। तो यहाँ से मेरे को एक पैडिंग मिल जाएगी, sorry padding from right will be 20 pixel. And आप इसे राइट क्लिक करो, इंस्पेक्ट आएगा। इंस्पेक्ट में जब आप इसे होवर करोगे देन आप देखोगे ये मेरा टोटल बॉक्स है, लेफ्ट साइड वाला मेरा इमेज बॉक्स है एंड राइट साइड वाला ये मेरा पूरा कंटेंट है, ठीक है। तो और बीच में आप ग्रीन लाइन का पैडिंग देख पा रहे हो। अब मैं चाहता हूँ इसमें एक बॉर्डर रेडियस ऐड करूँ इमेज में, तो यहाँ पर मैं border radius will be 10 pixel दे सकते हो, but 7 pixel is genuine, genuine चीज़ कर रहा है मैंने, है ना। और यहाँ पर आप इससे ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते इमेज के साथ। एंड देन इसमें मैं कंटेंट की बात करता हूँ। कंटेंट के अंदर मेरे पास यहाँ पर आप देख पाओ कि मेरे पास पहले हेडिंग है एंड पैराग्राफ है। तो हेडिंग की बात करते हैं। हेडिंग में मार्जिन एंड पैडिंग दूंगा 0। पूछो क्यों, बाय डिफ़ॉल्ट हेडिंग में रहता है, मेरे को बहुत टाइम बाद पता चला था मार्जिन और पैडिंग रहता है हेडिंग के अंदर, तो मार्जिन पैडिंग करना पहले ज़ीरो रहता है। एंड कलर की बात करें तो मैं दूंगा इसे वो जो इसका बैकग्राउंड है, एंड देन इसका फॉन्ट वेट दूंगा इसका 500। एंड टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म मीन्स जो इसका कैपिटल मतलब हर वर्ड है वो कैपिटल हो जाए। एंड इसके साथ साथ देखते हैं और क्या चाहिए, तो font weight will be 500, then font size add कर लेता हूँ 35 पिक्सल, सो डैट ये थोड़ा अच्छा दिखाई। तो आप देख सकते हो कि कैसा दिखाई दे रहा है। अब मैं चाहता हूँ रीड मोर को थोड़ा डेकोरेटिव दिखाने के लिए, तो वो है मेरा एंकर टैग। एंकर टैग में सिंपल सी बात रहती है, पहले display will be inline block, because आपकी जो प्रॉपर्टी है पैडिंग वैडिंग वो काम नहीं करती जब तक आप display property inline block नहीं करते। देन सेवन पिक्सल ऊपर नीचे से seven pixel and left and right से टेन पिक्सल। बैकग्राउंड मैं इसका दे देता हूँ जो इसका पीछे का है, है ना, और कलर दे देता हूँ वाइट, सिंपल सा white. And then transition means जब मैं इस पर होवर क्लास जो करूँ तो उसमें 0.5 सेकेंड का ट्रांजिशन हो। एंड मैं चाहता हूँ जो इसका टेक्स्ट डेकोरेशन है will be none and then text transform will be capitalise each word. बस बहुत ही जेन्युइन रखा है। आप इसमें बॉर्डर रेडियस भी दे सकते हो, जैसे मैंने बॉर्डर रेडियस ऐड किया फोर पिक्सल तो राउंड कॉर्नर्स हो जाएंगे। और मैं इसमें एक होवर क्लास ऐड कर देता हूँ। होवर क्लास क्या होती है कि जब आप इसके ऊपर अपना कर्सर लेकर आओगे तो क्या होगा, तो यहाँ पर कर्सर पॉइंटर भी कर सकते थे, cursor will be pointer already suggest में आ रहा है। देन यहाँ पर होवर में क्या करोगे, बैकग्राउंड जो है ना वो उसका हो जाए वाइट एंड देन जो इसका कलर है वो हो जाए जो पिछले में इसका कलर था, तो कलर हो जाए मेरा hash F F three and then border भी दे दूँ, जिससे हमें इसे देखो border will be one pixel solid and then जो हमारा कलर है F F zero five three. तो जब मैं इसे होवर करूँगा तो आप देख पा रहे हो एक सिंपल ट्रांजिशन। अब एक चीज़ होती है कि आप जब इमेज पर होवर करो तो इसे थोड़ा ऊपर दिखाना चाहते हो, तो उसके लिए क्या करना है, अपने इमेज बॉक्स पर आना है, इसे कॉपी करना है, जस्ट यहाँ पर paste and then hover. Hover के अंदर यहाँ पर transform will be translate Y axis करो, Y axis ten pixel simple genuine and then इसी चीज़ को डबल करो और अपने मेन इसमें ले आओ और इसमें कर दो पहले ज़ीरो एंड देन इसके बाद ज़ीरो इस चीज़ को कट करते हैं एंड ट्रांजिशन देता हूँ ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड। अब करने से होगा क्या, आप देख पा रहे हो कि जब मैं इमेज पा रहा हूँ तो ये ऊपर की तरफ फ्लोट कर रही है। अब एक और चीज़, जब ये मेरा बॉक्स है इसे कॉपी करो और इसमें भी एक होवर क्लास ऐड कर देते हैं। जब मैं इसे होवर करूँ तो जो इसकी बॉक्स शेडो है वो थोड़ा ज़्यादा रेप्लिकेट हो जाए, तो इसे डबल करते हैं और यहाँ लिया है, इसे मैं कर देता हूँ टेन पिक्सल एंड इसे मैं कर देता हूँ थर्टी पिक्सल। देन अब होगा क्या कि देखो, देख रहे हो थोड़ा सा बॉक्स शेडो बढ़ रहा है, बट एक ट्रांजिशन भी चाहिए, transition will be zero point five second. Then आप देख पा रहे हो जब मैं इसे होवर कर रहा हूँ तो बॉक्स शेडो एंड देन ये ऊपर की तरफ और ये रीड मोर। जो आपको इस वीडियो से जानकर कुछ भी अच्छा मिला हो then please like share and comment this video. मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में and that was pretty much in from my side and I am leaving. Thank you.